जय श्री कृष्णा, राधे राधे। श्री विष्णु भगवान ब्रह्मा जी से बोले कि हे पुत्र, अब मैं तुम्हें एकादशी के जागरण का लक्षण और फल बताता हूँ, जिसके श्रवण मात्र से ही कलयुग में सर्वदा सब सुलभ हो जाता है। गीत गान, वाद्य बाजा, नृत्य नाच, पुराण का पाठ, धूप दीप, नैवेद्य, पुष्प, चंदन, सुगंधित द्रव्य का लेपन, फलों का समर्पण करना, श्रद्धा दान, इंद्रियों का निग्रह, सत्य युक्त निद्रा रहित आनंद पूर्वक मेरा पूजन करे। जो उत्साह सहित पाप रहित आलस्य रहित पदक्षिणा युक्त नमस्कार पूर्वक मेरे इस काम को करता है, वह मेरे ही लोक का भागी होता है। निराजन सहित अत्यंत प्रसन्न चित्त होना, हे महाभाग, प्रत्येक प्रहर में मेरी आरती करना, इन 26 गुणों से युक्त जागरण को जो मनुष्य एकादशी के दिन भक्ति पूर्वक करता है, वह फिर पृथ्वी पर जन्म नहीं लेता, वह आवागमन के चक्र से छूट जाता है। जो इस प्रकार धन श्रद्धा से रहित होकर यथाशक्ति परम भक्ति से जागरण करता है, वह मुझ में ही लीन हो जाता है। जो प्राणी मेरे एकादशी के दिन में सोते हैं तो उनको समझना चाहिए कि वे कलयुग में सर्प से डसे हुए हैं। जो प्राणी जागरण नहीं करते उनको माया रूपी पाप के बंधन में पड़कर अत्यंत मोहित हो रहे हैं। जिन्होंने कलयुग में एकादशी के आने पर बिना जागरण के ही एकादशी को बिता दिया तो उनका अवश्य ही विनाश होता है, क्योंकि यह जीवन अनित्य है। जो दोनों नेत्रों को खोलकर हृदय से मेरे चरण अरविंदों को स्थिर कर जागरण को नहीं देखते, वे प्राणी पातकी हैं। वाचक के न रहने पर गीत नृत्य को करावें। हे देवेश, यदि व्यास जी मिल जाएं तो पुराण को जरूर पढ़ें। हे पुत्र, हजार अश्वमेघ सौ वाजपेयी यज्ञ का जो पुण्य होता है, उससे भी कोटि गुना पुण्य एकादशी के दिन रात्रि जागरण से होता है। हे मानद, मेरे एकादशी के दिन जागरण करने से पितृपक्ष के, मातृपक्ष के, स्त्री पक्ष के कुलों का उद्धार हो जाता है। उपवास के दिन जागरण प्रारंभ होने पर जो विघ्न उपस्थित करता है तो मैं उस स्थान को छोड़कर उसे शाप देकर चला जाता हूँ। जो लोग मेरे अविद्या एकादशी के दिन जागरण करते हैं, उनके बीच में प्रसन्न होकर मैं नृत्य करता हूँ। जो मेरे पास जितने दिन जागरण करता है, उतने ही दस हजार युग तक वह मेरे घर में आकर आनंद सुख भोगता है। एकादशी के दिन जागरण के बिना पूर्वजों की न गया में पिंडदान से, न तीर्थ जाने से, न बहुत यज्ञ से मुक्ति मिलती है। अतः सब साधनों से जागरण श्रेष्ठ है।
जो मेरे एकादशी के दिन जागरण के समय पुष्पों से पूजन करता है, वह प्रत्येक पुष्प में अश्वमेध यज्ञ के फल के भागी होते हैं। हे पुत्र, जो मेरे एकादशी के दिन रात्रि में जागरण के समय दीप दान करते हैं, वे प्रत्येक क्षण के हजार से दस हजार गोदान के फल को पाते हैं। हे पुत्र, जो मेरे जागरण के दिन हविष्यान्न का नैवेद्य अर्पण करता है, वह धान के पहाड़ के दान का पुण्य फल पाता है। हे चतुर्वक्त्र, जो अनेक प्रकार के पकवान तथा फलों को मेरे जागरण के दिन देता है, वह सौ गोदान के फल का भागी होता है। जो मेरा भक्त मेरे जागरण के दिन कपूर के साथ तांबुल को देता है, वह मेरे प्रसाद से सातों दीपों का स्वामी होता है। हे देवेश, जो मेरे जागरण के दिन पुष्पों का मंडप बनाता है, वह पुष्पों से सजाए हुए विमान पर सवार होकर मेरे गृह में आनंद सुख भोगता है। जो मेरे जागरण के दिन कपूर और गूगल का धूप देता है, वह अपने लाख जन्म के पापों को भस्म कर देता है। जो मेरे जागरण के दिन मुझको दही, दूध, घी, जल से स्नान कराता है, वह इस लोक के सुख को भोग कर मरने के बाद श्रेष्ठ मुक्ति को पाता है। जो दिव्य वस्त्रों को विविध प्रकार के फलों को मेरे लिए देता है, वह वस्त्र के जितने तंतु सूत होते हैं, उतने ही वर्षों तक चिरकाल तक स्वर्ग में आनंद सुख भोगता है। जो रत्नों से जड़ित सुवर्ण के आभूषण को मेरे लिए देता है, वह सात कल्प पर्यंत मेरे गोद में आकर वास करता है और मेरा ही प्रिय होता है। जो घी से विशेष कर गाय के घी से दीपक को मेरे जागरण की रात को जलाता है, उसको एक एक मिनट में दस हजार गोदान का फल मिलता है। हे चतुर्वक्त्र, जो मेरे जागरण के दिन कपूर के दीपक से निराजन करता है, वह कपिला गोदान के फल का भागी होता है। जो पुनः दीपदान, गीत गान, नृत्य, नाच, पूजन करता है, वह सैकड़ों व्रत और दान के समान पुण्य को पाता है। जो सब मेरे सामने जागरण के दिन लज्जा छोड़कर गीत गाता है, नृत्य करता है, वह आधा मिनट में कोटि यज्ञ के फल को पाता है। जो मेरे जागरण के दिन गीत या नृत्य को रोकता है या मना करता है, वह साठ हजार वर्ष तक रौरव नरक में यातना को भोगता है। जो मेरे जागरण के दिन मेरे समीप नृत्य करते हुए मनुष्य के समीप जाते हैं, वे लोग भी धर्मराज के बंधन से छूटकर मुक्ति के भागी होते हैं और मेरे ही लोक को आते हैं। जो मेरे जागरण के दिन नृत्य करने वाले मनुष्य की हंसी उड़ाते हैं, वह चौदह इंद्र के राज्य तक नरक में जाकर दुख भोगते हैं। जो जागरण के दिन भक्ति से पुस्तक को पढ़ता है, वह श्लोक संख्या के हिसाब से उतने ही युग तक मेरे पास आकर आनंद सुख भोगता है। विद्वानों ने जो पुण्य फल मेरे मंदिर के पदक्षिणा का बताया है, वही पुण्य फल अनेक युगों में कोटि यज्ञों के करने से भी प्राप्त नहीं हो सकता।
हे सूत, जो मेरे सामने जागरण के दिन मालाकार दीपक को जलाता है, वह कोटि विमान के साथ देवलोक में जाकर कल्प वर्ष पर्यंत तक आनंद सुख भोगता है। जो जागरण के समय मेरे बाल चरित्र को पढ़ता, सुनता या सुनाता है, वह मनुष्य सहस्त्र कोटि युग तक श्वेत द्वीप में जाकर वास करता है। इसलिए दोनों पक्ष की एकादशी को जागरण करना चाहिए। जो जागरण की रात्रि को गीता या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ पढ़ता है, वेदोक्त मंत्रों का, पुराणों का जागरण के समय पाठ करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। हे पुत्र, जो मेरे जागरण के समय धेनु को दान करता है, वह सातों द्वीप में युक्त पृथ्वी के दान फल का भागी होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इस पृथ्वी के समस्त पुराणों से महान पुण्य को देता है। और हे पुत्र, तीनों लोकों में प्रसिद्ध एकादशी के दिन जागरण करना कहा है। जो व्यक्ति मन वचन कर्म से एकादशी के दिन जागरण करते हैं, वे मेरे लोक से फिर कभी लौट कर वापस मृत्युलोक में नहीं आते। जो व्यक्ति एकादशी जागरण के लिए लोगों को प्रोत्साहित करता है, वे अगले जन्म में चक्रवर्ती राजा बनते हैं। यह मेरा कथन सत्य है। रात्रि जागरण करने वाला राजा कुकुस के समान भाग्यशाली होता है। जो अपनी शक्ति के अनुसार दान देता है, वह अति दुर्लभ राज्य को पाता है। जो रात्रि जागरण में गाने वाले, बाजा बजाने वाले, नृत्य करने वाले को दस रुपया भी दान में देते हैं तो वे इसके कई गुना, कई करोड़ गुना फल पाते हैं। वे सब नाचने वाले वेश्या के साथ मेरे सनातन लोक में आते हैं। दुष्ट योनि में जन्म लेकर भी मेरी एकादशी के दिन जागरण करते हैं। हे मुनिश्रेष्ठ, ऐसे कामुक लोग भी राजा हो जाते हैं और निष्काम चांडाल आदि भी जागरण करके मुक्ति के भागी हो जाते हैं। मेरे एकादशी के दिन जागरण में जाति का विवेक नहीं है और कलयुग में मेरे एकादशी के दिन एक जागरण को छोड़कर न तो ध्यान पवित्र है और कलयुग में न गंगा का जल पवित्र है। द्वादशी के आने पर जो लोग जागरण करते हैं वे इस कलयुग में धन्य हैं और कृतार्थ हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। इस मनुष्य लोक में मनुष्य एकादशी से विमुख न होवे, क्योंकि एकादशी से विमुख मनुष्य अपने से पूर्व के गत और आगे होने वाले जीवों को नरक में गिराता है। श्रेष्ठ गुणों से युक्त एक पुत्र का होना अच्छा है, किंतु निर्गुण बहुत पुत्रों के होने से कोई लाभ नहीं। जो एकादशी के दिन जागरण करके अपने पूर्वजों का उद्धार करते हैं, जो मेरे कहे हुए जागरण के महात्म्य को भक्ति भाव से पढ़ते, सुनते या सुनाते हैं, वे अपने सौ कुलों का उद्धार कर देते हैं। अगम्य स्त्री में गमन करने से, और अभक्ष्य वस्तु के भक्षण करने से जो पाप होता है, हे सूत, वह समस्त पाप एकादशी का जागरण करने से नष्ट हो जाते हैं। अज्ञानता से जो पाप किए हैं, ज्ञानपूर्वक जो पाप किए हैं, पूर्व जन्म के संचित पाप, इस जन्म के पाप एकादशी के दिन जागरण करने से नष्ट हो जाते हैं और मन वांछित फल को पाते हैं। हे चतुर्वक्त्र, मेरे एकादशी की रात को जागरण करने पर मनुष्य केवल जागरण से ही मुक्ति के गामी हो जाते हैं। जो फल एकादशी के कलयुग में रात्रि जागरण करने से मिलता है, वह फल कुरुक्षेत्र और प्रयाग में जाकर स्नान, व्रत, तीर्थ करने से भी नहीं मिलता। एकादशी के दिन जागरण करने से जिस फल की प्राप्ति होती है, वह फल की प्राप्ति हजारों अश्वमेध यज्ञ करने, कोटि तीर्थों में जाकर स्नान करने से भी नहीं मिलता। हे चतुर्वक्त्र, जो मेरे एकादशी के महात्म्य को पढ़ते, सुनते या सुनाते हैं, वे मनुष्य समस्त पापों से रहित होकर परम गति को प्राप्त होते हैं। जिस मनुष्य के यहाँ एकादशी का कारण है, अर्थात एकादशी के दिन व्रत, पूजन, जागरण आदि होते हैं, उसके समस्त दुष्ट ग्रह सदा के लिए सौम्य हो जाते हैं और संतान को वियोग नहीं होता तथा मेरी कीर्ति सुनने में नित्य प्रेम होता है, वह प्रेम कभी नष्ट नहीं होता तथा रण में और राजकुल में हमेशा उसे विजय मिलती है। हमेशा धर्म में वृद्धि, मुझ में निश्चल भक्ति होती है तथा एकादशी की भक्ति करने से मनुष्य पाप में लिप्त नहीं रहता। मेरे एकादशी के दिन जागरण करने से प्रेत शरीर भी नहीं मिलता। जो लोग एकादशी के व्रत से विमुख हैं, उनकी परलोक में कभी गति नहीं होती। इसलिए कलयुग में एकादशी के दिन व्रत आदि सब उपायों से अवश्य करना चाहिए। आइए एक पौराणिक कथा सुनते हैं। एक बार की बात है, उत्तानपाद नाम का एक राजा राज्य करते थे। उनकी दो रानियां थीं, सुनीति और सुरुचि। प्रत्येक रानी को एक एक पुत्र था। सुनीति के पुत्र का नाम ध्रुव तो सुरुचि के पुत्र का नाम उत्तम था। राजा अपनी दूसरी रानी सुरुचि से अधिक प्रेम करते थे, इसलिए उत्तम उनका पसंदीदा पुत्र था। एक दिन ध्रुव ने देखा कि उत्तम उसके पिता की गोद में बैठा खेल रहा था, तो उसकी भी इच्छा हुई कि मैं भी पिता की गोद में बैठूं। तो वह अपने पिता के पास आया, बोला कि पिताजी, मुझे भी अपनी गोद में बिठा लीजिए, मैं भी आपके साथ खेलना चाहता हूँ। लेकिन उसकी सौतेली माँ सुरुचि ने कहा कि हे ध्रुव, तुम उतने भाग्यशाली नहीं हो, क्योंकि तुमने मेरे पुत्र के रूप में जन्म नहीं लिया, इसलिए मेरा पुत्र ही राजा की गोद में खेलेगा। तुम जाओ और भगवान विष्णु से प्रार्थना करो कि अगले जन्म में तुम मेरी कोख से पैदा हो।
ऐसा कहकर वह हंसने लगी। अपनी सौतेली माँ के कठोर शब्दों से ध्रुव को बहुत तकलीफ हुई। वह रोता हुआ अपनी माँ सुनीति के पास आया। जो कुछ भी घटना घटित हुई वह पूरी बात अपनी माँ को बताई। सुनीति ने अपने पुत्र को सांत्वना देते हुए कहा कि पुत्र चिंता मत करो, भगवान विष्णु बड़े महान हैं, वे हम सभी से प्रेम करते हैं, वे तुम्हारा भी ख्याल रखेंगे। ध्रुव ने पूछा कि भगवान विष्णु उसके पिता से अधिक महान है, तो उसकी माँ ने कहा कि निसंदेह वे सबसे महान हैं। ध्रुव ने भगवान विष्णु को खोजने का निर्णय किया। दस साल के ध्रुव ने अपना महल छोड़ दिया और भगवान विष्णु की तलाश में जंगल में चला गया। वह जंगल में कई दिन तक इधर उधर भटकता रहा, सभी से पूछता रहा कि भगवान विष्णु मुझे कहाँ मिलेंगे। तब एक दिन नारद मुनि ध्रुव के पास पहुंचे। नारद मुनि ने ध्रुव से कहा कि हे पुत्र, तुम बहुत छोटे बच्चे हो, इस भयानक जंगल में तुम क्या कर रहे हो? ध्रुव ने कहा कि मैं भगवान विष्णु को खोज रहा हूँ। नारद मुनि ने कहा कि मुझे डर है कि इस जंगल में भटकते हुए आपको भगवान मिलेंगे या नहीं, आपको इसके लिए घोर तपस्या करनी पड़ेगी। ध्रुव ने कहा कि मैं तपस्या करने के लिए तैयार हूँ, आप मुझे बताइए कि भगवान को ढूंढने के लिए मुझे क्या करना होगा। नारद मुनि ने कहा कि तपस्या तुम जैसे मासूम बच्चे के लिए नहीं है, तुमको यमुना नदी के किनारे एक खास पेड़ के नीचे बैठना होगा, बिना भोजन, बिना पानी, बिना सोए भगवान के नाम का जाप करना होगा। ध्रुव ने नारद मुनि को उनकी सलाह के लिए धन्यवाद दिया और वह यमुना नदी के किनारे एक पेड़ के नीचे चला गया। वह वहां बैठकर ओम नमः नारायणाय मंत्र का जाप करने लगा। जाप करते हुए अनेक बरस बीत गए। तब एक दिन भगवान विष्णु उसके सामने प्रकट हुए। जब उसने तपस्या शुरू करी थी तब वह भगवान से कई सारे सवाल पूछना चाहता था, परंतु जब भगवान उसके सामने प्रकट हुए तब उसे एहसास हुआ कि उसके सवाल कितने महत्वहीन थे। भगवान विष्णु ने कहा कि मैं तेरी भक्ति से प्रसन्न हूँ, तुम कोई वरदान मांगो। ध्रुव ने कहा कि प्रभु, मेरी इच्छा सिर्फ आपके दर्शन करने की थी, अब आप यहाँ हैं, मेरी अब कोई इच्छा शेष नहीं रह गई। भगवान विष्णु उसके जवाब से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने कहा कि तुम्हारी भक्ति और ज्ञान महान है, मैं तुम्हें यह आशीर्वाद देता हूँ, जब तक तारे आसमान में रहेंगे तब तक तुम्हारी प्रसिद्धि पूरी दुनिया में रहेगी। सभी तारे तुम्हारे चारों तरफ घूमेंगे। तुम आकाश से यात्रियों को रास्ता दिखाओगे जब वे अपना रास्ता भटक जाएंगे। उसके बाद ध्रुव वापस लौट आया। उसके वापस लौटने पर नगर के लोगों ने उसका भव्य स्वागत किया। अपने पिता की मृत्यु के बाद ध्रुव ने न्यायपूर्वक राज्य किया और एक महान राजा साबित हुआ। जब ध्रुव मरा तो आकाश में एक चमकीले तारे के रूप में परिवर्तित हो गए। यहाँ तक कि हम आज भी उत्तरी ध्रुव में स्थित तारे को यात्रियों को रास्ता दिखाते हुए देख सकते हैं। तुलसी महारानी की आरती। तुलसी महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो। कौन से महीने में बोई रानी तुलसा तो कौन से महीने में हुई हरियाली। आषाढ़ के महीने में बोई रानी तुलसा तो सावन के महीने में हुई हरियाली। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा तो कौन से महीने में हुई पटरानी। कार्तिक के महीने में हुई मेरी पूजा तो मंगसर मास में हुई पटरानी। धूप दीप नैवेद्य आरती तो पुष्पन की बरसा बरसानी। छप्पन भोग छत्तीसो व्यंजन तो बिन तुलसा हर एक न मानी। जो कोई तुलसा को सवेरे गावे तो श्री कृष्ण के दर्शन पावे। जो कोई तुलसा को दोपहर गावे तो खीर खांड का भोग लगावे। जो कोई तुलसा को संध्या को गावे तो श्री कृष्ण जी की आरती उतारे। जो कोई तुलसा को आधी रात को गावे तो श्री कृष्ण जी के चरण दबावे। तुलसा महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो।